नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर विजय के Study Portal में आप सबका स्वागत है। साथियों, आज का हमारा टॉपिक करंट से भी लेकर है और सिविक्स से लेकर भी है, क्योंकि ये आजकल एक बहुत बड़ा इश्यू बन चुका है कि Impeachment या महाभियोग होता क्या है। हाल ही में आप टीवी चैनल्स पे, न्यूज़ में, न्यूज़पेपर्स के ऊपर, हर सोशल साइट्स पे एक ही चर्चा देख रहे हैं कि महाभियोग यानी Impeachment लाया जाने की तैयारी है। किसके खिलाफ लाया जा रहा है? CJI यानी chief justice of India Deepak Mishra के खिलाफ। आज की वीडियो में हम जानेंगे Impeachment होता क्या है, किस आर्टिकल के तहत आता है, कौन लेके आता है, प्रोसेस क्या होती है और उसके पास होने के बाद कैसे हटाया जाता है। यानी पूरी प्रोसेस को हम आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस टॉपिक से बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अब की बार तो ये बर्निंग ही है। और ध्यान रखना दोस्तों, अगर CJI के खिलाफ ये Impeachment आता है तो आज़ादी के इतिहास में भारत के अंदर पहली बार ऐसा होगा कि CJI के खिलाफ Impeachment आएगा। आइए जानते हैं इस टॉपिक को। इससे पहले दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें ताकि सबको इसका फायदा रहे। ये जो स्क्रीन पे जो शख्स हमें नजर आ रहे हैं, श्री Deepak Mishra जी, ये भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, यानी इंडिया के CJI हैं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जज हैं। चीफ जज के रूप में उन्होंने 2017 में कार्यकाल संभाला था और अक्टूबर 2018 तक इनका कार्यकाल रहेगा। अगर Impeachment वगैरह की कोई नौबत नहीं आती है तो इनका कार्यकाल ये रहेगा। सुप्रीम कोर्ट के CJI के लिए पैंसठ साल की एज होनी चाहिए या पाँच साल तक आपको CJI के पद पे रहना होता है। जो भी इनमें से पहली पूरी होगी आपको उस पद पे, उस टाइमिंग पे पद को छोड़ना पड़ेगा। तो अगले साल ये बताया जा रहा है कि इस साल के लास्ट में अक्टूबर 2018 तक इनकी एज 65 हो जाएगी और इनको अपना पद छोड़ना, रिटायरमेंट इनको यहाँ मिल जाएगी। लेकिन उससे पहले Impeachment आता है तो क्या होगा, यानी ये शख्स हैं CJI जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं Deepak Mishra, इनके खिलाफ महाभियोग लाने की तैयारी कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दल आजकल कर रहे हैं। महाभियोग की प्रोसेस क्या होती है दोस्तों? पहली चीज तो ये है कि महाभियोग होता क्या है। भारत का प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस, इन ऐसी तमाम बड़ी पोस्टों को के ऊपर जो लोग बैठे हैं उनको हटाने के लिए या उनके पद को छुड़वाने के लिए जो प्रक्रिया होती है उसे हम महाभियोग कहते हैं, उसे हम लोग Impeachment कहते हैं। अब Impeachment का तरीका क्या है, Impeachment का आर्टिकल क्या है दोस्तों? पहले तो हम आर्टिकल देखते हैं। Impeachment जो है वो भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 की धारा 4 में आता है, यानी अनुच्छेद 124 का पार्ट फोर में आता है। अब देखते हैं कि इसका प्रोसेस क्या रहेगा। दोस्तों, ये महाभियोग जो है वो एक प्रकार का स्पेशल टाइप ऑफ केस या एक मुकदमा है जो किसी कोर्ट में ना चल करके संसद में चलाया जाता है, और अगर ये पास हो जाता है तो जिस व्यक्ति के खिलाफ भी ये आया था महाभियोग यानी impeachment, उस व्यक्ति का पद खाली कर दिया जाता है। तो इस तरीके से हम इसको समझते हैं। सबसे पहली बात तो ये याद रखनी है कि जो impeachment या फिर जो महाभियोग है वो संसद में ही आएगा, संसद के अलावा कहीं नहीं जाएगा, संसद के दोनों सदनों में से कहीं भी आ सकता है। सबसे पहली बात है, अगर वो संसद के लोकसभा में आएगा तो लोकसभा के अंदर टोटल 545 लोग होते हैं, राज्यसभा के अंदर टोटल 245 लोग होते हैं। अगर लोकसभा में आता है तो कम से कम 100 लोगों के साइन चाहिए, और अगर राज्यसभा में आता है तो कम से कम 50 लोगों के साइन चाहिए। ये कंडीशन होती है। कोई एक व्यक्ति अगर लेके आता है तो वो मान्य नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब तक सौ पर सौ लोग लोकसभा के और 50 लोग राज्यसभा के ना हो अलग-अलग सिचुएशन में, तब तक उस मैटर को सीरियस नहीं माना जाता है, क्योंकि एक या दो व्यक्ति के इस प्रकार के impeachment के प्रपोजल को सीरियस नहीं लिया जा सकता, उसको गंभीर नहीं माना जाता, क्योंकि हो सकता है कि वो उस व्यक्ति के अपने विचार हों, अपने एनालिसिस हो, अपने उसके सोर्स हों और वो गलत हो सकते हैं। तो इसलिए ये ध्यान रखना दोस्तों कि 100 व्यक्ति या लोकसभा के 100 एमपीओ के साइन होने चाहिए, और अगर राज्यसभा में आना है तो उसके 50 एमपीओ के साइन होंगे। और अगर कहीं भी मतलब लोकसभा में आता है तो लोकसभा के स्पीकर को दिया जाएगा, जो अध्यक्ष कहते हैं हिंदी में। राज्यसभा में आता है तो चेयरमैन को दिया जाएगा, जिसे हिंदी में हम लोग सभापति कहते हैं, जो आजकल वेंकैया नायडू जी हैं, यहाँ पे सुमित्रा महाजन जी हैं। और अगर इनमें से किसी भी सदन में वो आ जाता है तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अगला स्टेप क्या होगा? उसके बाद दोस्तों तीन सदस्यों की कमेटी बनाई जाती है। ये तीन सदस्यों की जो कमेटी बनेगी इसमें कौन लोग होने चाहिए, कमेटी बनाएगा कौन? अगर लोकसभा में गया है तो स्पीकर बनाएगा, और अगर राज्यसभा में प्रपोजल गया है या इंट्रोड्यूस हुआ है तो फिर चेयरमैन बनाएगा। और जो कमेटी बनेगी उसमें पहला व्यक्ति कौन होना चाहिए? एक व्यक्ति होगा उसमें सुप्रीम कोर्ट का जज, जो टोटल जज सुप्रीम कोर्ट में उनमें से भी कोई एक जज जो चुना जाएगा। हाई कोर्ट, भारत में टोटल हाई कोर्ट की संख्या 24 होती है, उनमें से किसी भी हाई कोर्ट का एक चीफ जस्टिस होना चाहिए। और एक तीसरा जो व्यक्ति होगा वो होगा लॉ एक्सपर्ट, यानी कानून का ज्ञाता होना चाहिए, कानून का एक्सपर्ट या विशेषज्ञ होना चाहिए। यानी तीन लोग इस कमेटी में होंगे, एक सुप्रीम कोर्ट का जज, एक हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस और एक लॉ एक्सपर्ट होना चाहिए। इन तीन लोगों की कमेटी जांच करेगी जिस व्यक्ति के खिलाफ impeachment आया था उसकी बातों की। अब जब वो जांच करेगी उस impeachment की रिक्वेस्ट की या इंट्रोड्यूस की, तो उसके बाद क्या होगा? उसके बाद अगर वो जांच करने के बाद उस व्यक्ति को बेकसूर पाती है तो impeachment का जो प्रस्ताव है यही खत्म हो जाएगा। और अगर वो इस व्यक्ति को कसूरवार पाती है, अगर उसको लगता है कि गड़बड़ है, तो वो इस कमेटी से रिपोर्ट को आगे बढ़ा देगी और अपनी रिपोर्ट को उस सदन में भेज देगी जिस सदन से वो रिपोर्ट जांच के लिए आई थी। अब अगला स्टेप क्या होगा? नेक्स्ट स्टेप होगा दोस्तों, फिर संसद में महाभियोग चलेगा। अब फिर संसद में महाभियोग के लिए क्या होगा? अगर यहाँ पे बात आती है तो फिर इसके लिए क्या होगा, यहाँ पे और कोई ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे वोटिंग होगी। और वोटिंग के अंदर अगर दो बटा तीन लोग, अगर दो बटा तीन लोग Impeachment के फेवर में वोट दे देते हैं तो वो यहाँ से पास हो जाएगा और फिर वो यहाँ आएगा, यहाँ पे फिर वही तरीका होगा। अगर दो बटा तीन परसेंट लोग वोटिंग में Impeachment को पास कर देते हैं तो वो यहाँ से पास हो जाएगा। लेकिन दोस्तों याद रखना, अगर यहाँ दो बटा तीन से कम रहते हैं तो वो गिर जाएगा, और अगर यहाँ पास हो गया और यहाँ दो बटा तीन से कम रह जाते हैं वह यहाँ भी गिर जाएगा। यानी इसके लिए दोनों हाउसेज से, लोकसभा से भी, राज्यसभा से भी, यानी अपर हाउस से भी और लोअर हाउस से भी, दोनों से अलग-अलग दो बटा तीन और दो बटा तीन की मेजोरिटी चाहिए Impeachment यानी महाभियोग को पास करने के लिए। और अगर दोनों से ये पास हो जाता है तो फिर जब भी सेकंड हाउस से पास होगा फिर ये लेटर राष्ट्रपति को दिया जाएगा, यानी प्रेसिडेंट को दिया जाएगा, और प्रेसिडेंट उस व्यक्ति को उसी समय पद से हटा देगा। एक तो ये तरीका है इसमें। अब इसके लिए नॉर्मली होता क्या है, एक चीज और ध्यान रखना, जिस व्यक्ति के खिलाफ Impeachment आएगा उसे चौदह दिन पहले इंफॉर्मेशन दी जाती है। जिस भी व्यक्ति के खिलाफ Impeachment आएगा उसे चौदह दिन पहले जानकारी दी जाएगी कि आपके खिलाफ Impeachment आया है, आप अपने आप को सदन में पेश करके अपनी बेगुनाही का सबूत दे सकते हैं, अपने पक्ष में तथ्य रख सकते हैं, और अगर आप नहीं आना चाहते हैं तो आप अपने किसी प्रतिनिधि यानी रिप्रेजेंटेटिव को भेजकर भी अपना पक्ष रखवा सकते हैं। अब ये एक तरीका है। अब इसमें नॉर्मली होता क्या है, कई सारी राजनीतिक मुद्दे इसमें होते हैं। अब कई बार हम कहते हैं कि आरोप क्या लगेगा, आरोप इसमें कई बार हो सकता है एंटी नेशनल एक्टिविटी का आरोप लग सकता है, कदाचार करेक्टर का चरित्र का आरोप लग सकता है, जो आजकल बहुत ज्यादा भारत के अंदर काफी बड़ा इश्यू बन जाता है थोड़ी सी टाइम में, और ये जरूरी भी है, ऐसे आरोप लगते हैं तो उस व्यक्ति को पद छोड़ना चाहिए। और तीसरा हो सकता है misuse of post, misuse of post यानी पद का दुरुपयोग, ये आजकल बहुत बड़ा इश्यू है और इनके ऊपर भी आमतौर पर यही है, क्योंकि विपक्ष कहता है कि ये बीजेपी के सपोर्टर हैं, बीजेपी कहती है कि ये हमारे सपोर्टर नहीं हैं, तो इसमें कई सारे मामले आते हैं। चार जजों की कॉन्फ्रेंस जो हुई थी वहां पे भी ये मुद्दा उठा था। जज लोया का मामला जो है वो भी इस इन व्यक्तियों के इसके पास है और आमतौर पर सुप्रीम कोर्ट के जजों ने भी आवाज उठाई है कि ये रोस्टर प्रोसेस का प्रयोग नहीं करते हैं। रोस्टर प्रणाली वो प्रणाली है दोस्तों जिसके तहत CJI यानी chief justice of India supreme court में आने वाले मुकदमों का बंटवारा अपने अदर जजों के अंदर सुनवाई के लिए करता है। तो ये कई आरोप इनके ऊपर लगे हैं हाल ही में। अच्छा, उसके बाद ये वो कुछ जजेज हैं जिनके ऊपर Impeachment की प्रोसेस अब तक आई है। ये याद रखना दोस्तों, भारत में किसी भी प्रेसिडेंट को, किसी भी वाइस प्रेसिडेंट को, किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज को, किसी भी हाई कोर्ट के जज को आज तक हटाया नहीं गया है। Impeachment के द्वारा किसी को हटाया नहीं गया है। और हालांकि प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ तो आज तक Impeachment आया ही नहीं है, लेकिन कुछ हाई कोर्ट के जजेज हैं जिनके खिलाफ Impeachment आया है बट उनको हटाया अब तक नहीं गया है। पहला व्यक्ति भारतीय इतिहास में जिसके खिलाफ Impeachment का प्रस्ताव आया वो थे justice V Ramaswamy. Justice V Ramaswamy पहले भारतीय इतिहास में एक व्यक्ति थे जो जिनके खिलाफ Impeachment का प्रपोजल आया था 1991 में। ये जस्टिस वी रामास्वामी कौन थे? Punjab and Haryana high court के जज थे। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के जज थे वी रामास्वामी। इनके खिलाफ पहली बार भारतीय इतिहास में Impeachment का प्रपोजल आया था, लेकिन कमेटी बनी, कमेटी ने जांच में इनको कसूरवार पाया और जांच में कसूरवार पाने के लिए जब वोटिंग हुई तो लोकसभा में बहुमत की कमी हुई, कांग्रेस ने यहां वोटिंग नहीं की, जिसकी वजह से प्रस्ताव गिर गया और यह प्रस्ताव गिरने की वजह से जस्टिस वी रामास्वामी पद पर बने रहे। दूसरा एक मामला, कई मामले आए हैं लेकिन एक मामला हाल ही में चर्चित रहा था 2011 के अंदर जस्टिस सौमित्र सेन का। जस्टिस सौमित्र सेन के खिलाफ भी प्रस्ताव आया था राज्यसभा में। प्रस्ताव में के बाद कमेटी बनी, कमेटी ने जांच में उनको कसूरवार पाया, लेकिन जैसे ही उनके ऊपर वोटिंग होती उससे पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। एक व्यक्ति पीडी दिनाकरण जी रहे हैं जिनके खिलाफ भी महाभियोग आया था, बट उन्होंने भी इस्तीफा पहले ही दे दिया था। ये चंद वो लोग हैं जिनके खिलाफ Impeachment आया है बट पास नहीं हुआ है, या फिर पास होने से पहले उन्होंने रिजाइन दे, रिजाइन दे दिया। यानी हम ये कह सकते हैं आज के समय कि भारत में किसी भी व्यक्ति को Impeachment के थ्रू हटाया नहीं गया है, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, चाहे वाइस प्रेसिडेंट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट के जजेज हों, चाहे हाई कोर्ट के जजेज हों। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना दोस्तों, अगर CJI के खिलाफ Impeachment आता है तो ये भारतीय इतिहास में पहला ऐसा मौका होगा जब किसी भी चीफ जस्टिस यानी सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ Impeachment का प्रपोजल आएगा। आज की वीडियो के हिसाब से दोस्तों हमने आपसे सारे टॉपिक डिस्कस किए हैं।